सभी दोस्तों का welcome एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज आपको लेके चलते हैं ऐसी जगह जहां पे आपका दिल खुश हो जाएगा वीडियो देख के। तो दोस्तों हाँ, आज आपको दिखाएंगे कि गमले कैसे बनते हैं। दोस्तों यहाँ पे सीमेंट के गमले बनते हैं, हर तरह के गमले बनते हैं। तो आज आपको लेके चलते हैं, कुछ नए डिज़ाइन के गमले भी आपको दिखाएंगे, उनके रेट भी बताएंगे। उससे पहले आप अगर हमारे channel पर पहली बार है और इस channel की वीडियो आपको अच्छी लगती है तो इसे subscribe कीजिए और बेल आइकन ऑन कीजिए। तो चलते हैं नर्सरी पे, फिर बात आपसे करते हैं।
तो दोस्तों नर्सरी पे हम आ गए हैं। अब यहाँ के ओनर से आपको यहाँ का कांटेक्ट नंबर देते हैं ताकि आप यहाँ आसानी से आ सकें।
कैमरे में बोल देना।
R P cement work nine double one two five five one four five eight two.
ठीक।
तो दोस्तों आपको यहाँ का कांटेक्ट नंबर मिल गया है, आप यहाँ पे आ सकते हैं। अब आपको गमले दिखाते हैं कि आप यहाँ पे आते हैं तो आपको कौन-कौन से गमले मिल जाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो गमले तैयार हो रहे हैं ये हो रहे हैं सब्जी के लिए। अगर आप अपने टेरेस गार्डन पे सब्जियां लगाना पसंद करते हैं तो आप इस तरह के गमले ले जा सकते हैं। और देख सकते हैं ये जो गमले हैं ये अरीका पाम लगाने के काम ज़्यादा आते हैं। अरीका पाम आप अगर अपने गेट पे लगाते हैं तो ये गमले बहुत उसके लिए अच्छे होते हैं और इसमें अरीका पाम की भी अच्छी ग्रोथ होती है। और ये गमले आप देख सकते हैं, ये आप अपने टेरेस गार्डन पे लगा सकते हैं, जिनका प्राइस पचास रुपये है। ये दस इंच का गमला है तो आपको पचास रुपये ये मिल जाएगा। और आप देख सकते हैं इसमें कलर भी बहुत अच्छा हो रखा है। और इधर देखिए ये बॉन्साई पोट हैं, तो अगर आप बॉन्साई के दीवाने हैं तो आपको ये पोट मिल जाएगा अस्सी रुपये में। तो देख सकते हैं इस पे भी कलर हो रखा है। और आप देख सकते हैं यहाँ आपको कई साइज़ के गमले मिल जाएंगे, सबके अलग-अलग प्राइस है। अगर मैं हर गमले के प्राइस आपको बताने लगूंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो मैं आपको अभी कुछ और गमले के दिखा देता हूँ रेट यहाँ पे क्या है। तो इधर देखिए, इधर भी कई गमले हैं, देख सकते हैं। तो दोस्तों काफ़ी बड़ी नर्सरी है। अभी यहाँ पे आपको कुछ प्लांट भी दिखाएंगे। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे आप आके अपने मनपसंद गमले ले जा सकते हैं। तो ये देखिए इधर गमले तैयार हो रहे हैं। दोस्तों यहाँ से डेली गमले कई जगहों के लिए जाते हैं और इनका काम है गमले यहाँ डेली बनते रहते हैं। तो आप अगर यहाँ होलसेल रेट में भी अगर गमले लेते हैं तो भी आपको यहाँ पे गमले मिल जाएंगे। तो ये देखिए बॉन्साई पोट के लिए और भी गमले हैं, इनमें आप अपने मनपसंद कलर भी कर सकते हैं। अगर आप कुछ अलग कलर करना चाहते हैं तो इन बॉन्साई पोट पे आप कुछ नया कलर करके अपने मनपसंद डिज़ाइन इस पे डाल सकते हैं। तो ये दोस्तों अस्सी रुपये हैं।
और इधर देखिए, इधर कुछ 12 इंच के गमले हैं। तो ये देख सकते हैं, ये आपको सौ रुपये पीस मिल जाएगा। तो ये 12 इंच के गमले हैं, इसमें भी बड़ा साइज़ है। 12 इंच के गमले फ्रूटिंग के लिए बहुत अच्छे होते हैं। अगर आप फ्रूटिंग के प्लांट लगाना चाहते हैं तो 12 से पन सोलह इंच के गमले बहुत अच्छे होते हैं, 14 इंच भी ले सकते हैं। फ्रूटिंग प्लांट को आप जितना बड़ा गमला देंगे अच्छे से फ्रूटिंग करेगा। तो इधर चलते हैं, देखते हैं कुछ नए तरह के गमले। तो ये देखिए, यहाँ पे इन गमलों को पानी डाला जा रहा है इसमें, ताकि तेज़ धूप के कारण इसमें क्रैक ना आ जाएं, इसलिए इन पे पानी डाला जा रहा है। अभी ये गमले दो दिन के बाद सेल करने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं। और इधर देखिए, ये गमले तैयार हो गए हैं। अब मार्केट में ये जाएंगे और इनमें मिट्टी डाल के इसमें प्लांट लगा दिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे इस नर्सरी पे बहुत लोग काम करते हैं। इधर भी देख सकते हैं, कुछ वेजिटेबल्स वाले भी गमले लगे हुए हैं, देख सकते हैं इधर। तो दोस्तों, गमलों को ये अच्छे से पानी देते हैं, तीन से चार दिन इनको सूखने में लग जाता है, तो उस कारण गमले की मजबूती अच्छी हो जाती है, गमला जल्दी ख़राब नहीं होता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सब गमलों में पानी दिया जा रहा है और इधर गमले बन भी रहे हैं। तो दोस्तों, आपको मेरी वीडियो कैसे लग रही है ज़रूर एक कमेंट करें, ताकि हमें भी पता लगे हमारी वीडियो कितने लोग पसंद करते हैं। और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे channel को subscribe रखें, ताकि नर्सरी की आप कोई वीडियो मिस ना कर सकें, क्योंकि ज़्यादा हमारे channel पे नर्सरी की ही वीडियो मिलती है। तो इधर चलते हैं, कुछ हमें नया तरह के गमले भी दिख रहे हैं, तो देख सकते हैं ये बोनसाई हैं और सब्जियों वाले हैं। अभी आपको एक नया गमला मैं दिखाता हूँ, पहले आप ये देख लीजिए। देख सकते हैं इधर ये गमले अभी कुछ दिनों बाद इस प्लास्टिक के निकाल लिए जाएंगे फ्रेम से। तो देख सकते हैं यहाँ सारे गमलों को ग्रीन नेट के नीचे रखा गया है, ताकि इन्हें तेज़ धूप से बचाया जाए। कभी भी गमला आप फुल सनलाइट में ना बनाएं, क्योंकि उसमें क्रैक आ जाते हैं और आपका गमला ख़राब हो जाएगा। तो इसी चीज़ की मैं बात कर रहा था, देख सकते हैं इस गमले का प्राइस इन्होंने आठ सौ रुपये रखा है और देख सकते हैं, एक कमल की जैसे पंखुड़ी होती है उसी टाइप का है और आप इसमें अपने मनपसंद प्लांट लगा सकते हैं। सबसे अच्छा इसमें तुलसी लगाया जाए अपने टेरेस गार्डन के बीच में अगर हम रखते हैं तो बहुत ही अच्छा लगेगा। और इस पर अभी कलर होएँगे, तब इसकी खूबसूरती और निखर के आएगी। तो इधर देखिए, इधर कुछ गमले नए तरीके के हैं। तो यहाँ आप ऑर्डर दे के भी गमला बनवा सकते हैं। अगर आपको किसी अलग तरीके का गमला चाहिए तो आप इन्हें बता दीजिए या फिर उसकी कोई फ़ोटो वगैरह हो इन्हें दिखा दें तो आपको उस तरह का गमला आपका तैयार ये करके दे देंगे। तो यहाँ पे और भी दिखाते हैं आपको कुछ। तो ये सारे देखिए, ये दस इंची, चौदह इंची, सोलह इंची, यहाँ पे आपको चौबीस इंच तक के गमले आराम से मिल जाएँगे। तो इधर देखिए, ये जो ठेले हैं, इन पे फ्लाव, फ्लावर लगाए गए हैं। तो ये देखिए, ये यहाँ के इन्हीं का ये नर्सरी है और आप देख सकते हैं। तो ये यहाँ से ये सारे पौधे जो है कि सेल करने के लिए अंदर कॉलोनियों में ले जाते हैं। तो आपको ये पौधे कुछ रेट इनका ज़्यादा हो जाता है क्योंकि इन्हें भी घूम के पौधे बेचने होते हैं तो देख सकते हैं। अगर वहाँ पे आप एक गमले का पीस लेते हैं तो आपको सौ रुपये पड़ जाता है, जो कि दस ही इंच होता है। पर आप अगर ऐसे नर्सरियों पे आके लेते हैं तो आपको एक कम मिल जाता है क्योंकि इन्हें भी पौधे घूम के बेचने पड़ते हैं। इसलिए थोड़ा इनकी प्राइस जो है कि वो हाई हो जाती है। तो आप अगर नर्सरी पे सस्ते पौधे लेना चाहते हैं तो मेरी वीडियो देख के आप आ सकते हैं किसी भी नर्सरी पे। तो दोस्तों, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी एक कमेंट करें। और अभी तक आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो इसे subscribe कर लें। और नेक्स्ट वीडियो आने वाली है दोस्तों, उसके लिए आप अपडेट में रहें। तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे ज़्यादातर गमलों का काम होता है। मैंने यहाँ के ओनर से बात की, अगर आप लोग आते हैं और हमारे चैनल का नाम बताएँगे तो आपको डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो जल्दी आपको एक नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक अपना ख्याल रखिए और अपनी बागवानी को देखभाल करते रहिए। प्रदूषण बहुत हो रहा है और प्रदूषण को सिर्फ़ एक ही चीज़ ख़त्म कर सकती वो है हमारे पेड़ पौधे। जितने हम ज़्यादा लगाएँगे उतना हमारा पर्यावरण अच्छा रहेगा। तो ऐसे ही पेड़ पौधे लगाते रहें, अपने पर्यावरण को बचाएँ, ये ज़िम्मेदारी हमारी बनती है। और स्क्रीन पे आ रही वीडियो को आप प्ले कर सकते हैं। जल्दी मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Happy gardening.